बारत माता की, बारत माता की, मध्य प्रदेश के राजपाल, स्रिमान मंगु भाई पटेल, मोख्य मंत्री भाई सिवराज जी, रेल मंत्री अश्विनी जी, अन्य सभी महानुभाव, और विशाल संख्या में आये हुए, बोपाल के मेरे प्यारे भाई और बहनों, सबसे पहले, मैं इंदोर, मंदीर में राम नौमी का जो हाद्सा हुआ, मैं अपना दुख व्यक्त करता हूँ, इस हाद्से में जो लोग और समय हमें छोड़ गए, उन्हें में स्रद्धाजली देता हूँ, उनके परिवारों के प्रती, अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ, जो स्रद्धालू जक्वी हुए हैं, जिनका अस्पताल में इलाज जारी है, मैं उनके जल्द स्वास्त की भी कामिरा करता हूँ, स्वास्तियों, आज MP को अपनी पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है, बंदे भारत एक्सप्रेस से बोपाल और दिल्ली के बीच का सफर और तेज हो जाएगा, ये ट्रेन, प्रोफेशनल्स के लिए, नवजवानों के लिए, कारोबारियों के लिए, नई नई सुविधा ले करके आएगी, साथियों, ये आयोजन, जीस आधूनिक और भव्य, रानी कमलापती स्टेशन पर हो रहा है, उसका लोकारपन करने का सोभाग्य भी, आप समने मुझे दिया था, आज मुझे यहीं से, दिल्ली के लिए, भारत की आधूनिक तम, बंदे भारत ट्रेइन को रवाना करने का, आपने आउसर दिया है, रेल्वे के इतिहास में कभी, बहुत कम ऐसा हुआ होगा, कि एकी स्टेशन पर, इतने कम अंत्राल में, किसी प्रधान मंत्री का दुबारा आना हुआ हो. लेकिन आधूनिक भारत में नई व्यवस्थाएं बन रही है, नई परंपराएं बन रही है, आज का कारकम इसी का भी एक उत्तम उदार है. साथियों, अभी यहां मैंने, जो यात्री के रूप में हमारे स्कूल के बच्चे जा रहे थे, कुछ पल उनके बीच बताया, उनसे समवाद भी किया. उनके भीतर, इस ट्रेन को लेकर जो उत्सुकता थी, उमंग थी, वो देखने योग्य थी. यानि एक तरह से, बंदे भारत ट्रेन, विक्सित होते भारत की, उमंग और तरंग का प्रतीख है. और आज जब ये कारकम ताय होता था, तो मुझे बताया गया, कि एक तारीक को कारकम है. मैंने का भई, एक अप्रिल को क्यों रखते हो, जब अखबार में खबार आएगी, कि एक अप्रिल को मोधी जी वंदे भारत ट्रेन को जंडी दिखाने वाले हैं, तो हमारे कॉंग्रेस के मित्र जुरूर बयान देंगे, ये मोधी तो एप्रिल फूल करेगा. लेकिन आप देखते हैं, एक अप्रिल को ही ये ट्रेन चल पड़ी है, सात्यों ये हमारे कॉंशल, हमारे सामर्थ, हमारे आत्म विश्वास का भी प्रतीक है. और बोपाल आने वाली ये ट्रेन तो परियटन को सबसे ज़्यादा मदद करने वाली है, इससे सांची स्थूप, बिम बेटका, बोजपूर, और उदेगिरी गुफा जैसे परियटन सलों में, आवा जाही और बढ़ने वाली है. और आपको पता है कि परियटन बढ़ता है, तो रोजगार के अनेक अवसर बढ़ने लग जाते हैं. लोगों की आए भी बढ़ती है, यानि ये वन्दे भारत लोगों की आए बढ़ाने का भी माध्यम बनेगी, छेत्र के विकास का माध्यम भी बनेगी. साथियों, 21 सदी का भारत अब नई सोच, नए एप्रोच के साथ काम कर रहा है. पहले की सरकारे तुष्टी करण में ही इतना व्यस्त रही, कि देश वाचियों के संतुष्टी करण पर उनका ध्यानी ही नहीं गया. वे वोट बेंक के तुष्टी करण में जुटे हुए थे, हम देश वाचियों के संतुष्टी करण में संपरपीत है. पहले की सरकारों में एक और बात पर बड़ा जोर रहा, वो देश के एक ही परिवार को देश का प्रथम परिवार मानती रही, देश के गरीब परिवार, देश के मध्यंबर की परिवार, उन्हों उन्हें तो उन्होंने अपने हाल पर ही छोड़ दिया था. इन परिवारों की आशाये, अपेक्षाये, उन्हें पूछने वाला ही कोई नहीं था. इसका जीता जागता उदार नहीं है, हमारी भारतिय रेल, भारतिय रेलवे दरसल, सामान्य भारतिय परिवार की सवारी है. माता, पीता, बच्चे, दादा, दादी, नाना, नानी, सबको इखटे जाना हो, तो दसकों से लोगों का सबसे बड़ा साधन रेल रही है. क्या सामान्य भारतिय परिवार की इस सवारी को समय के साथ आदुनिक नहीं किया जाना चाहिए था? क्या रेल रेल वे को ऐसे ही बदहाल छोड़ देना सही था? साथियों, आज जादी के बाद, बारत को एक बना, जो बना बनाया, बहुत बड़ा रेल वेड लेट वर्क मिला था, तबकी सरकारे चाहती, तो बहुत तेजी से रेल वे को आदुनिक बना सकती थी. लेकिन राज नितिक स्वार्थ के लिए, लोग लुभावन वादों के लिए, रेल वे के विकास को ही बली चड़ा दिया गया. हाल तो ये थी, कि आजादी के इतने दसकों बाद भी, हमारे नौर्थ इसके राज्य, ट्रेन से नहीं जुड़े थे. साल 2014 में, जब आपने मुझे सेवा का अउसर दिया, तो मैंने तय किया, कि अब ऐसा नहीं होगा, अब रेल्वे का काया कल्प होके रहेगा. बीते नव वर्षों में, हमारा ये निरंतर प्रयात रहा है, कि भारतिय रेल, दुनिया का स्रेश्ट्र रेल नेटवर्क कैसे बने? साल 2014 से पहले, भारतिय रेल को लेकर क्या-क्या खबरे आती थी? यह आप बली बाती जानते हैं, इतने बड़े रेल नेटवर्क में जगए जगए हजारों मानव रहित फाटक थे, वहाँ से अक्सर दुरगटनाओं की खबरे आती थी, कभी-कभी स्कूल के बच्चों के मौत की खबरे दिल दहला देती थी, आज ब्राडगेज नेटवर्क मानव रहित फाटकों से मुक्त हो चुका है, पहले ट्रेनों के दुरगटनागरस एक्सिडेंट होने और जानवाल की हानी की घटनाएं भी आए दिल आती रहती थी, आज भारतिय रेल बहुत अधीक सुरक्षित हुई है, यात्री सुरक्षा को मजबूत देने के लिए रेलवे में मेडी इंडिया कवच प्राविल का विस्तार किया जा रहा है, साथियों सुरक्षा सिप हाथ्सों से ही नहीं हैं, बल्कि अब सफर के दोरान भी अगर किसी यात्री को सिकायत होती हैं तो त्वरीत क्वारिवाई की जाती है, इमर्जेंसी की स्थिती में भी बहुत कम समय में सहायता उपलब्द कराई जाती है, ऐसी व्यवस्ता का सबसे अधिक लाब हमारी बहेनों बेटियों को हुआ है, पहले साप सफाई की सिकायते भी बहुत कम आती थी, रेल्वे स्टेशनों पर थोड़ी देर रुकना भी सजा जैसा लगता था, उपर से ट्रेने कई-कई घंटे लेट चला करती थी, आज साप सफाई भी बहतर और ट्रेनों के लेट होने की शिकायते भी निरंतर कम हो रही है, पहले तो स्थितिये थी, लोगों ने शिकायत करना ही बन कर दिया था, कोई सुनने वाला ही नहीं था, आपको याद होगा, पहले टिकिटों की काला बजारी तो शिकायतों में सामान्य बात थी, मिडिया में आए दिन इससे जुड़े स्टिंग ओप्रेशन दिखाये जाते थे, लेकिन आज टेक्नलोजी का उप्योग कर, हमने ऐसी अनेक समस्याओं का समाधान किया है, शिल्पकारों और कारीगरों के उत्पादों को देश के हर कौने तक पहुंचाना का भी बड़ा माध्यम बन रही है, वन स्टेशन, वन प्रोलक्ट, इस योजना के तहट, जिस सक्षेत्र में वो स्टेशन है, वहां के प्रसिद्ध कपड़े, कलाकृतिया, पेंटिंग, हस्तसिल्प, बरतनाधी, यात्री स्टेशन पर ही खरीच सकते हैं, इसके भी देश में करीब करीब छेसो आउटलेट बनाए जा चुके हैं, मुझे खुसी है कि बहुती कम समय में इन से एक लाग से जादा यात्री खरीदारी कर चुके हैं, साथ क्यों, आज भारतिय रेल देश के सामान्य परिवारों के लिए सुभीधा का परियाय बन रही है, आज देश में अनेकों रेल्वे स्टेशनों का आदुनी करन किया जा रहा है, आज देश के 6,000 स्टेशनों पर वाई-फाई की सुभीधा दी जा रही है, देश के 900 से ज़्यादा प्रमुख रेल्वे स्टेशनों पर सीसी टीवी लगाने का काम पूरा हो चुका है, हमारी ये बन्दे भारत एक्सप्रेस तो पूरे देश में हमारी युवापीडी में सुपर हिट हो चुकी है, साल भर इन ट्रेणों की सिटे फूल जा रही है, देश के हर कोने से बन्दे भारत चलाने की मांग की जा रही है, पहले सांसदों की चिठी आती थी, तो चिठी क्या आती थी, सांसद लिखते थे, फ़लानी ट्रेण, ये स्टेशन पर रोकने की व्यवस्ता हो, अभी दो स्टेशन पर रोकती है, तीन पर रोकने की व्यवस्ता हो, यहां रोकी जाए, वहां रोकी जाए, यही आता था, आज मुझे गर्व है मुझे संतोस है जब सांसत चिठी लिखते हैं और मांग करते हैं कि हमारे हाँ भी बंदे भारत जल्दी से जल्दी चालू हो साथियों रेलवे यात्रियों की सुविदाय बढ़ाने का या भ्यान लगातार बहुत तेज गती से चल रहा है इस साल के बजेट में भी रेलवे को रिकॉर्ड धन्राशी दी गई है एक समय था जब रेलवे के विकास की बात होते ही गाटे की बात की जाती थी लेकिन अगर विकास की इच्छा शक्ती हो नियत साफ हो और निश्ठा पक्की हो तो नए रास्ते भी निकल ही आते है बीते नव वर्षों में हमने रेलवे के बजेट को लगातार बढ़ाया है मद्दप्रदेश के लिए भी इस बार 13,000 करोड रुपिय से अधीक का रेलवे बजेट आवंटित किया गया है जबकि 2014 से पहले मद्दप्रदेश के लिए हर बार आउसातान 600 करोड रुपिया आप बताईए 600 करोड पर रेलवे बजेट था कहां 600 और कहां आज 13,000 करोड साथियों आज रेलवे में कैसे आदूनी करन हो रहा है इसका एक उदारन इलेक्रिफिकेशन का काम भी है आज आप आए दिन सुन रहे हैं कि देश के किसी ना किसी हिस्से में रेलवे नट्वर का शत प्रतीशत बिजनी करन हो चुका है जिन 11 राज्यों में शत प्रतीशत बिजनी करन हो चुका है उसमें मध्यप्रदेश भी शामील है 2014 से पहले हर साल एवरेज 600 किलोमेटर रेलवे रूट का इलेक्रिफिकेशन होता था अब हर साल आउसादन 6000 किलोमेटर का इलेक्रिफिकेशन हो रहा है यह है हमारी सरकार के काम करने की रफ्तार साथियों मुझे खुशी है मध्यप्रदेश आज पुराने दिनों को पीछे छोड़ चुका है अब मध्यप्रदेश निरंतर विकास की नई गाथा लिख रहा है खेती हो या फिर उद्योग आज MP का सामर्थ भारत के सामर्थ को विस्तार दे रहा है विकास के जिन पैमानों पर कभी मध्यप्रदेश को बिमारू कहा जाता था उन मेंसे अधिकतर में MP का प्रदर्शन प्रसोंसनिया है आज MP गरीबों के घर बनाने में अग्रणी राज्यों में है हर गर जल पहुँचाने के लिए भी मध्यप्रदेश अच्छा काम कर रहा है गेहूं सहीत अनेक फसलों के उत्पादन में भी हमारे मध्यप्रदेश के किसान नए रिकॉर्ड बना रहे है उद्योगों के मामले में भी अभी राज्यन निरंतर नए किर्टिमानों की तरफ बढ़ रहा है इन सब प्रयासों से यहां युवाओं के लिए अनन्त अवसरों की संभावनाई भी बन रही है साथियों देश में विकास के लिए हो रहे है इन प्रयासों के बीच आप सभी देश्वाचियों को एक और बात की और भी ध्यान खिजवाना चाहता हूँ हमारे देश में कुछ लोग हैं जो 2014 के बाद से ही यह ठान कर बैठे है और पब्लिकली बोले भी है और उन्होंने अपना संकल पर गोशित किया है क्या किया है उन्होंने अपना संकल पर गोशित किया है हम मोदी की छबी को दुमिल करके रहेंगे इसके लिए इन लोगों ने बाती बाती के लोगों को सुपारी दे रखी है और खुद भी मोर्चा समाले हुए है इन लोगों का साथ देने के लिए कुछ लोग देश के भीतर है और कुछ देश के बाहर भी बैड़ कर अपना काम कर रहे है ये लोग लगातार कोशिश करते रहे हैं कि किसी तरह मोदी की इमेज को दुबिल कर दें लेकिन आज बारत के गरीब, भारत का मद्यंबर्ग, भारत के आदिवासी, भारत के दलित, पिछडे, हर भारतिय आज मोदी का सुरक्षा कवच बना हुआ है और इसी लिए इसी लिए ये लोग बौखला गए हैं ये लोग नए नए पैंतरे अपना रहे हैं दोजार चौदा में उन्होंने मोदी की इमेज, मोदी की छबिल दुमिल करने का संकल्प लिया अब इन लोगों ने संकल्प ले लिया है, मोदी तेरी कबर रखु देगी इनकी साजिसों के बीच आपको हर देश स्वासी को देश के विकास पर ध्यान देना है, राष्टन निर्मार पर ध्यान देना है हमें विक्सित भारत में मद्ध प्रदेश की भुमिका को और बढ़ारा है ये नई बंदे भारत एक्ष्प्रेस इसी संकल्प का ही एक हिस्सा है एक बार फिर मद्ध प्रदेश के सभी नागरिक भाईयों बेहनों को बोपाल के नागरिक भाई बेहनों को इस आधुनिक ट्रेंड के लिए बहुत बहुत बढ़ाई हम सभी का सफर मंगल में हो यही शुब कामना के साथ बहुत बहुत धन्यवार